मैं बहुत ही सरल तरीका बताता हूँ। दो वाक्य में ही बता दूँगा। यदि ईश्वर न मिले तो मुझे दंड देना। यदि यह कर लोगे तो ईश्वर दौड़े दौड़े आएँगे। कुछ करना ही नहीं ज़्यादा। अब जो कर्म करना है वह बताता हूँ। तुम रो दो, ईश्वर के लिए रोने लगो, हृदय से रोने लगो। रोने का अर्थ आँखों में आँसू नहीं होता। रोने का अर्थ है कि तुम्हारा हृदय ग्लानि से भर जाए, गला गदगद हो जाए, शब्द ही न निकल पाए और बस भावनाओं में ईश्वर के लिए रोने लगो, अत्यंत करुणा से रो दो। तुम देखना तुम देखना कि अब ईश्वर आ जाएगा, दौड़ कर आ जाएगा, हृदय से लगा लेगा, ईश्वर बड़े बड़े विद्वान को छोड़कर तुम्हारे पास आ जाएगा। सालों से लगे उन विद्वानों को छोड़कर एक ही क्षण में तुम्हें प्राप्त होगा। बस एक ही कार्य करना है, तुम्हें उसके लिए रोना है, जी भरकर रो देना है, करुणा भाव से रो देना है। जैसे तुम ब्रेकअप के बाद अपनी प्रेमिका के लिए रोते हो, सिर्फ़ वैसे ही ईश्वर के लिए रो देना है। जैसे ही रोगे तो वो ईश्वर व्याकुल हो जाएगा। जिस क्षण तुम बिन स्वार्थ के रोने लगोगे, उस दिन ईश्वर तैयारी कर लेगा, वह आ जाएगा। जिस दिन तुम उससे मांगना बंद कर दोगे, उस दिन वो देने के लिए व्याकुल हो जाएगा। परंतु एक बात का विशेष ध्यान रखना, विशेष ध्यान रखना है। यहाँ अनन्य भाव से रोना है। लोग कहते हैं कि मैं रो चुका हूँ ईश्वर के लिए, लेकिन वह तो आया ही नहीं, दिखा नहीं, फिर क्या करूँ? इसीलिए मैंने कहा है कि दो वाक्य के अनुसार रहना, ये दो वाक्य याद रखना, इसी के अनुसार रोना है। ए, मैं सिर्फ़ भगवान का हूँ। दो, सिर्फ़ भगवान ही मेरे हैं। पहला वाक्य तो समझ आ गया, परंतु लोग दूसरे वाक्य का ध्यान नहीं रखते, इसीलिए वो ईश्वर प्राप्त नहीं करते। पहले वाक्य से समर्पण होता है, दूसरे वाक्य से मोह का खत्म होना प्रतीत होता है। जब तुम रोते हो तो सिर्फ़ ईश्वर के लिए रोना, अगर दूसरी वस्तु के लिए रोए तो दूसरा वाक्य गलत हो जाएगा। मीरा ने कहा है कि मेरे तो गिरधर गोपाल, दूसरों ना कोई। अब देखो कि मीरा ने पहली बात कही है कि ईश्वर मेरा है। यह तो हम भी कहते हैं, हम भी मानते हैं कि ईश्वर हमारा है, परंतु फिर मीरा में और हम में क्या अंतर है? वह अंतर मीरा की दूसरी लाइन से मिलता है, दूजो न कोई, अर्थात दूसरा कोई नहीं है, सिर्फ़ गोपाल ही मेरा है, दूसरा कोई नहीं है। बस ये दूसरी लाइन से ही मीरा को ईश्वर मिल गया। हम अब भी पहली लाइन में ही हैं, ईश्वर को अपना मानते हैं, लेकिन दूसरी लाइन नहीं मानते हैं। मीरा ने अनन्य भाव से कह दिया कि गोपाल के अलावा और कोई नहीं है मेरा, लेकिन हम तो अभी भी धन, दौलत, वासना के चक्कर में पड़े हैं। यहाँ दूसरा वाक्य नहीं माना हमने। हमने ईश्वर को भी अपना मान लिया और संसार को भी अपना मान लिया।
समस्या यही है। देखो, इतनी सी बात के लिए हम कितना भटक रहे हैं, कितने दुखी है। जब हमने ये मान लिया कि हम ईश्वर के हैं तो फिर ये भी मान लो कि सिर्फ ईश्वर ही हमारा है और कोई नहीं है, संसार से कुछ लेना देना नहीं है। इतनी सी बात मान लो, सिर्फ इतनी सी बात को मान लो, फिर तुम्हें बदलाव खुद ही मिल जाएगा। खुद ही कह दोगे, खुद ही नृत्य में मग्न ही जाओगे, खुद ही उत्साहित हो जाओगे, आनंद हो जाएगा। इतनी सरलता से आजकल ईश्वर के अलावा कुछ नहीं मिलता। जरा सोचो कि तुम्हारे रोने से और उस ईश्वर में अपनत्व रखने से वो सर्वशक्तिमान तुम्हें अपने में मिला लेगा। जैसे बचपन में खिलौने के लिए रोते थे, वैसे ही रो दो, ईश्वर के लिए रो दो। एक बार की बात है, एक भक्त मंदिर में ईश्वर के लिए करुणा से रो रहा था। भगवान वहां वेश बदल कर आ गए। भक्त ने समझ लिया था। भगवान उसके बगल में बैठे और कहा कि तुम क्यों रोते हो? भक्त ने स्पष्ट कर दिया, आप खुद ही भगवान हैं, मुझसे न पूछो। भगवान ने कहा कि मैं तो तीनों लोक का स्वामी हूं, तुम्हें क्यों मिलूं? तो भक्त हंसने लगा, कहने लगा कि होंगे तीनों लोक के स्वामी, तीन लोक होते हुए भी यह संभव नहीं कि भक्त के बिना आप सुखी रहो। बस फिर क्या था, भगवान भी रोने लगे, दोनों रोने लगे, गले मिले, सब काम हो गया। तीनों लोक के स्वामी को भक्त ने स्पष्ट कह दिया कि आप मेरे हैं और मैं सिर्फ आपका। अब क्या चाहिए? सारी साधना हो गई, सारी भक्ति हो गई, बस अब मुक्त हो गया वह भक्त। इसलिए तुम रो दो, तुम्हें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। यह मैंने स्वयं अनुभव किया है, वही बता रहा हूं। इससे सरल तरीका नहीं है, नहीं है, नहीं है। इसके लिए एक प्रयोग भी बताऊंगा अगले जवाब में। धन्यवाद। मेरो तो गिरधर गोपाल, दूजो न कोई। AUM।